फ्रेंड्स, सामने आप देख सकते हैं New Hyundai Santro दो हज़ार बाईस मॉडल है। गाड़ी आपकी दो वेरिएंट में आती है, एक पेट्रोल और दूसरी सीएनजी में। इसकी पेट्रोल की ex showroom price four point eight six है बेस वेरिएंट में, और सिक्स लाख आपका सीएनजी वेरिएंट में बेस मॉडल में आपका इसका प्राइस आएगा। इसके बाद इंजन की बात करते हैं तो इंजन आपका एक हज़ार छियासी सीसी का मिल जाएगा। माइलेज इसका पेट्रोल में आपका बीस किलोमीटर पर लीटर का रहेगा और सीएनजी में आपका तीस किलोमीटर पर केजी का रहेगा। इसमें आपको सीएनजी टैंक की कैपेसिटी है एट केजी की मिलेगी और फ्यूल टैंक पेट्रोल में आपको पैंतीस लीटर की कैपेसिटी मिल जाएगी। गाड़ी बहुत ही अच्छी है, बहुत ही टॉप सेलिंग कार है। तो आज हम लोग देखेंगे सीएनजी वेरिएंट का मैग्ना मॉडल, इसका आज हम लोग रिव्यू करेंगे। तो गाड़ी देख लीजिए, सबसे पहले चारों तरफ से आप देख लीजिए किस तरीके की गाड़ी दिखती है। यहाँ से आप रियर व्यू देख पा रहे होंगे गाड़ी का, तो बहुत ही अच्छा लुक दिखता है। गाड़ी शोरूम में तो इस तरीके का व्यू आ रहा है, आप बाहर देखेंगे तो और भी अच्छी लगती है गाड़ी, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे गाड़ी का साइड व्यू, ये सारी आप देख सकते हैं। इत्मीनान से देख लीजिए गाड़ी किस तरीके का हमारी दिखती है, क्या क्या डिज़ाइन इसमें दिया गया है, जो कि स्पोर्टी लुक में दिया गया गाड़ी को। ये फाइव सीटर हैचबैक कार है, लेकिन इसका लुक जो है वो स्पोर्टी लगता है। फ्रंट व्यू आप देख सकते हैं तो ग्रिल का डिज़ाइन कुछ इस तरीके का आ जाता है। इसमें ब्लैक ग्रिल रहेगी, इसमें साइड में चारों तरफ आप देख लीजिए सिल्वर फिनिश आपको एक बॉर्डर लाइन मिल जाएगी, जो इसको गाड़ी को स्पोर्टी लुक देती है। अब यहाँ पे फ्रंट में आप देख सकते हैं बोनट का डिज़ाइन तो इस तरीके का आता है। आपको यहाँ पे देख पा रहे होंगे हुंडई का आपको लोगो मिल जाता है, जो यहाँ पे बहुत ही अच्छा लगता है। और यहाँ पे देख सकते हैं ग्रिल, तो ग्रिल का डिज़ाइन कुछ इस तरीके का है। इसमें आप देख सकते हैं सिल्वर फिनिश, आपको चारों तरफ से सिल्वर फिनिश मिल जाएगा ग्रिल के आसपास में, जो कि इसको बहुत ही प्यारा लुक देता है। और गाड़ी आप देख सकते हैं तो ये डिज़ाइन आपको दिख ही रहा होगा फ्रंट में। आराम से देखिए गाड़ी क्या क्या इसमें features ऑफर किए जाते हैं, वो सारे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे फॉग लैंप आपको मिलती नहीं है, इसके टॉप वेरिएंट में आपको मिलेगा। इसमें आपको ये बस कट यहाँ पे बना दिया गया, आप बाहर से लगवा सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं तो आपको नॉर्मल हेलोजन लैंप इसमें मिल जाएगा। यहाँ पे साथ में टर्न इंडिकेटर आपको मिल जाता है। तो गाड़ी में ये ये चीज़ ऑफ़र की जाती है। और यहाँ से आप व्यू देख पा रहे होंगे गाड़ी का, तो इस तरीके का दिखता है। यहाँ से देख सकते हैं आप लोग साइड में किस तरीके का व्यू आ रहा है। तो यहाँ आप देख सकते हैं गाड़ी में आपको थर्टीन इंचेस का आपको व्हील मिल जाएगा। इसमें आपको व्हील कवर लगा दिया जाएगा शोरूम की तरफ से, और इस तरीके का व्यू आ जाएगा। तो गाड़ी आप आराम से देखिएगा किस तरीके का व्यू आता है। यहाँ पे टर्न इंडिकेटर आपको साइड में दिया जाता है। और ये देखिए आप तो कट जो बना है, डिज़ाइन बना है कर्व वाला, ये इसको अच्छा लुक देता है, स्पोर्टी लुक देता है, ये बहुत ही अच्छा लगता है गाड़ी में। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको मिरर मिल जाता है, ये वाइट होगा और ये वाइट ब्लैक का कॉम्बिनेशन इसमें मिल जाता है। ओ आर वी एम में आपको ये चीज़ मिलती है। यहाँ पे इसमें साथ में आपको इंडिकेटर नहीं दिया जाता है, इंडिकेटर आपको साइड में मिलेगा।
और गाड़ी का आप देख सकते हैं तो डोर हैंडल देख सकते हैं इस तरीके के हैं, तो ये अच्छी इसमें भी थोड़ा सा कर्व दिया गया जो अच्छा लगता है देखने में। बैक वाली सीट में भी देख सकते हैं तो यहाँ पे भी आपको बैक वाले डोर में भी आपको सेम हैंडल इसी टाइप का मिल जाएगा बॉडी कलर में। और ये देखिए कर्व बना है जो डिज़ाइन अच्छा देता है। ये इस तरीके का अच्छा लुक आ जाता है गाड़ी का और बहुत ही अच्छी गाड़ी है, टॉप सेलिंग कार है। आप अगर छोटी गाड़ी लेना चाहते हैं कम बजट में और अच्छी गाड़ी लेना चाहते हैं तो आप Hyundai Santro ले सकते हैं। यहाँ पे फ्यूल टैंक आप देख सकते हैं तो इसमें पेट्रोल में पैंतीस लीटर का आपको फ्यूल टैंक इसमें ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे ये भी आपको कर्व मिल जाएगा फ्यूल टैंक के पास में, तो ये इस ये ये फीचर इसमें आ जाते हैं। टेल लैंप आप देख पा रहे होंगे, रियर व्यू इस तरीके का आता है। तो टेल लैंप यहाँ पे आपके रेड रहेगी और बैक में आप देख सकते हैं ये इंडिकेटर होगा और इसके साइड में आपको रिवर्स पार्किंग वाली लाइट आपको मिल जाती है। यहाँ से आप देख सकते हैं santro की इस गाड़ी में बैजिंग आपको मिल जाएगी और यहाँ पे आपको Hyundai का लोगो मिल जाएगा बैक में। तो इस तरीके का व्यू आता है गाड़ी का। बैक से आप देख लीजिए गाड़ी किस तरीके की दिखती है। इसके बाद हम लोग और भी इसके पार्ट्स जो हैं वो सारे बात करते हैं एक्सटीरियर की, फिर इसके बाद हम लोग चलेंगे इंटीरियर की बात करेंगे। यहाँ पे रिफ्लेक्टर देख लीजिए, बोथ साइड में आपको रिफ्लेक्टर मिल जाएंगे। ये ब्लैक डैश मिल जाएगा बैक में, यहाँ पे आपकी नंबर प्लेट लगेगी। और यहाँ पे देख लीजिए आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाएगी, ये गाड़ी में दी जाती है। जब ब्रेक लगेगा तो ये आपकी लाइट ब्लिंक करेगी। और यहाँ पे देख सकते हैं तो आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं, इसमें दो रिवर्स पार्किंग सेंसर होंगे। तो इस तरीके का व्यू आ जाता है गाड़ी का, देख सकते हैं। रियर से आप साइड व्यू देख पा रहे हो कि कैसा आता है गाड़ी का। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका ग्राउंड क्लियरेंस आपको दिखाते हैं कितना मिलता है। एक सौ पैंसठ एम एम का आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है इस गाड़ी में, जो कि बहुत ही अच्छा है और अच्छे आराम से आपको कहीं भी कंफर्टेबली ट्रैवल कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। इंजन का नॉस यहाँ पे आपको दिया जाता है, राइट साइड में मिलेगा बैक में। तो ये चीज़ इसमें ये फीचर्स आपको मिलते हैं। और हम लोग अभी चलेंगे गाड़ी के अंदर और देखेंगे गाड़ी में अंदर क्या क्या फीचर्स मिलते हैं इस सीएनजी के मैग्ना वेरिएंट में। ये सीएनजी में दो वेरिएंट में आती है, मैग्ना और स्पोर्ट वेरिएंट में। तो हम लोग मैग्ना वेरिएंट देख रहे हैं। यहाँ पे इसको ओपन करेंगे, डोर को ओपन करते हैं और डोर में देखते हैं क्या क्या इसमें फीचर्स मिलता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको डैश जो है इसमें डोर का, ये आपको पीच कलर फिनिश में मिल जाएगा। पीच कलर का इसमें फिनिश होगा आपको, ये देख सकते हैं। और इसमें आपको जो हैंडल है ये लॉक अनलॉक है, ये आपका देखिए हैंडल ब्लैक कलर में मिलेगा। और ये अनलॉक की बटन आपको जो मिलेगी ये भी आपको ब्लैक में मिलेगी। तो ये दो कलर का कॉम्बिनेशन अच्छा लगता है गाड़ी में ये। और इसमें कर्व्स बने हैं वो भी अच्छे अच्छा लुक देते हैं इस गाड़ी को। यहाँ पे आप देख सकते हैं बॉटल स्टोरेज आपको मिल जाएगा इस गाड़ी में यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए स्पीकर का ऑप्शन बना हुआ है, लेकिन इस गाड़ी में आपको स्पीकर नहीं मिलेंगे, कोई भी म्यूजिक सिस्टम नहीं मिलेगा। वो हम लोग गाड़ी के अंदर चल के देखेंगे क्या क्या चीज़ मिलती क्या नहीं मिलती। यहाँ से ओ आर वी एम देखिए अंदर से आप मैनुअली एडजस्ट कर पाएंगे, इसके लिए कोई आपको बटन नहीं मिलेगी एडजस्ट करने की, इलेक्ट्रॉनिकली आप इसको एडजस्ट नहीं कर पाएंगे, ये इसमें सारा मैनुअल रहेगा। और यहाँ से व्यू आप देख सकते हैं गाड़ी का, तो कैसा दिख रहा है अंदर का।
आगे का देख सकते हैं पूरा आप, और स्टीयरिंग का डिज़ाइन इस तरीके का दिखता है। अंदर हम लोग चलते हैं तो देखते हैं अंदर से गाड़ी कैसी दिखती है, वो सारा हम लोग देखेंगे। तो चलते हैं गाड़ी में अंदर और बैठ के देखते हैं। सीट आप देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट सीट है और ये लेदर फिनिश में आपको मिल जाएंगी। ब्लैक और पीच कलर का कॉम्बिनेशन रहेगा, तो ये लेदर फिनिश में आपको सीट होंगी और बहुत ही अच्छी होंगी, कंफर्टेबल होंगी। यहाँ से देखिए आप फ्यूल टैंक ओपन का है और यहाँ से आप बूट स्पेस ओपन करने का ऑप्शन यहाँ पे दोनों चीज़ मिल जाती हैं एक साथ में। और यहाँ पे देख लीजिए वही आपको ब्रेक और एक्सीलेटर और क्लच का तीन चीज़ें ये आपको यहाँ पे मिल जाती हैं। ये सारी चीज़ जाती हैं नॉर्मली। और यहाँ पे आप गाड़ी में एंटर करते हैं तो देखते हैं क्या क्या इसमें दिखता है। तो स्टीयरिंग आप देख पा रहे होंगे, स्टीयरिंग में आपका कितना ये कीज़ आपको मिल जाती हैं। तो कीज़ आप देखिए मैनुअली रहेंगी, कोई इसमें बटन नहीं रहेगा, कीलेस एंट्री नहीं आपको मिलती है। और यहाँ पे जैसे हम लोग की लगाएंगे तो देखते हैं, पहले स्पीडोमीटर देखते हैं कि वो स्पीडोमीटर का व्यू कैसा आता है। तो आप देख सकते हैं की लगाने के बाद में स्पीडोमीटर का व्यू इस तरीके का आ जाता है। साइड में आपको आर वी एम मिलेगा, आर पी एम मिल जाती है और इसके बाद किलोमीटर पर आवर की स्पीड का मिल जाता है। ये वन एट्टी इसकी मैक्सिमम स्पीड है। और साइड में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको डिजिटल एक स्क्रीन मिल जाएगी जिसमें आपको स्पीड और फ्यूल के बारे में इंफॉर्मेशन मिले मिलती रहेगी कि कितनी स्पीड है, कितना फ्यूल आपका रिमेनिंग है, वो सारी इन्फॉर्मेशन इस डिजिटल स्क्रीन में आपको मिलेगी। तो आप टेकोमीटर देख सकते हैं, इस तरीके का व्यू आ जाता है इसमें। और स्टीयरिंग आप देख लीजिए तो स्टीयरिंग आपको इस तरीके की मिल जाती है, यहाँ पे ब्लैक पूरी रहेगी और इसमें साइड में ये आप देखिए गोल्डन कलर का फिनिश का आपको ये मिल जाता है। ये आपका फिनिशिंग होगी, ये अच्छा लगेगा देखने में। यहाँ से प्लेन दिख रहा होगा लेकिन गोल्डन फिनिश में शाइनिंग होगी इसमें। और यहाँ पे Hyundai का लोगो होगा लेकिन इसमें आपको क्रोम फिनिश में लोगो नहीं मिलता है, तो ये चीज़ इसमें नहीं है, ये मिसिंग है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं तो गाड़ी का व्यू इस तरीके का आ जाता है। यहाँ से आप बोनट या आपका डैश का डिज़ाइन दे सकते हैं, तो डैशबोर्ड आपका ब्लैक रहेगा, बीच में आपको ये देखिए डिज़ाइन दिया जाता है। यहाँ पे आप कुछ भी रख सकते हैं सामान को, यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं। और यहाँ से आप देख सकते हैं म्यूजिक सिस्टम, तो यहाँ पे एसी के वेंट्स मिल जाते हैं म्यूजिक सिस्टम के लेफ्ट राइट बोथ साइड में। यहाँ पे आपको म्यूजिक सिस्टम आप लगवाने के लिए देखिए ऑप्शन दिया गया है, आप बाहर से लगवा सकते हैं, इसमें म्यूजिक सिस्टम आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पे देखिए पार्किंग की आपकी जो लाइट है वो आपको दे दी जाती है। यहाँ पे यहाँ पे एसी की बटन दी जाती है और यहाँ पे भी बटन मिल जाती है। यहाँ पे देखिए एसी को कंट्रोल करने के नॉब दिया गया है बीच में। और यहाँ पे देख लीजिए और वो एसी फ़ैन कंट्रोल है और यहाँ पे एसी और ब्लोअर कंट्रोल की बटन दी गई है। ये चीज़ यहाँ पे मिलती है। और साइड में देख लीजिए जेट डिज़ाइन में आपको एसी का वेंट मिल जाता है, वो साइड में मिलेगा, ड्राइवर साइड और साइड वाली सीट में, दोनों जगह आपको ये चीज़ मिलती है। इसमें आपको सिल्वर फिनिश में थोड़ा सा दिया जाएगा तो वो अच्छा लगता है।
यहाँ पे आप देख सकते हैं तो आपको ये हेडलाइट्स की जो लाइट है वो कंट्रोल करने के लिए दिया जाता है, वो उससे आप कंट्रोल कर पाएंगे। और यहाँ पे की का ऑप्शन दिया जाता है, तो की आप मैनुअली इसमें लगा के यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ से देख सकते हैं तो हेडलाइट्स कंट्रोल करने के लिए आपको ऑन ऑफ करने की यहाँ पे बटन मिल जाती है। और यहाँ पे आप साइड में देख सकते हैं तो साइड में आपको ये आपको वाइपर कंट्रोल का ऑप्शन मिल जाएगा, और विंडशील्ड का वाइपर आप कंट्रोल कर पाएंगे इससे, तो ये चीज़ इसमें मिल जाती है। और यहाँ से आप देख सकते हैं तो यहाँ पे आपको ट्वेल्व वोल्ट का आपको सॉकेट मिल जाएगा, चार्जिंग पॉइंट होगा, तो इससे आप चार्जिंग कर पाएंगे, ये चीज़ इसमें दी जाती है। और यहाँ से आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे आपको मोबाइल रखने के लिए जगह मिल जाएगी, मोबाइल स्टोरेज होगा यहाँ पे, तो मोबाइल आप कंफर्टेबली स्टोर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। गाड़ी कुल मिला के आपकी बहुत ही अच्छी है और इसमें हर चीज़ आपको मिल जाती है। यहाँ पे फाइव गियर बॉक्स आपको मिल जाएंगे, मैनुअली होंगे। और इसके गियर बॉक्स के साइड में आप देख लीजिएगा सिल्वर फिनिश आपको मिल जाएगा, जो आप इसको बहुत ही अच्छा लुक देता है। यहाँ पे आप देख लीजिए मिरर कंट्रोल की बटन जो है वो आप गियर बॉक्स के बैक में यहाँ पे मिल जाती है, बोथ साइड की। साइड में ड्राइवर साइड की होगी और ड्राइवर वाली सीट के दोनों के कंट्रोल्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। यहाँ पे मिरर लॉक का बटन मिल जाता है, ये चीज़ यहाँ पे इसमें दी जाती है जो आगे डोर में नहीं दी जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कप होल्डर के लिए आपको जगह मिल जाती है, यहाँ पे कप होल्डर रख सकते हैं, ये आपको इतनी जगह स्पेस दिया जाएगा, यहाँ पे बॉटल भी रख सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं तो हैंड ब्रेक के बगल में ये इतना ज़्यादा स्टोरेज दिया है, कुछ भी सामान आप रख सकते हैं। हैंड ब्रेक आप देख देख लीजिए पूरा ब्लैक रहेगा, इसमें क्रोम फिनिश बटन वगैरह में नहीं मिलता है, ये चीज़ नहीं है इसमें। और साइड व्यू आप देख सकते हैं तो अच्छा इसमें कर्व्स बनाए गए हैं जो कि बहुत अच्छे लगते हैं गाड़ी में। देख सकते हैं साइड वाली सीट में भी सेम चीज़ आपको मिल जाएगी, जैसी अगर आप ड्राइवर साइड में होगी वही सेम चीज़ इसी यहाँ पे आपको मिल जाएगी। ब्लैक कलर का वही आपको अलग बटन। यहाँ पे आप देख सकते हैं हैंडल आपको मिल जाएगा, दो ये आपको हैंडल दिया जाता है। यहाँ पे आपको लाइट आगे नहीं दी जाएगी, ऊपर वाली लाइट जो रहती है आपको, ये सीट आपकी जो रहेगी उसके जस्ट ऊपर आपको लाइट दी जाएगी, लैंप होगी ये, तो लैंप लाइट होगी, ये आप देख सकते हैं। तो इस तरीके की ये आप इसको ओपन कर सकते हैं, ये बोथ के लिए रहेगी, आगे वाले सीट के भी लोग ओपन कर सकते हैं और बैक वाली सीट के भी लोग ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे सीट बेल्ट वही आपकी नॉर्मली मिल जाएगी, एडजस्टेबल नहीं होगी, ये चीज़ इसमें ऑफ़र की जाती है। तो म्यूजिक सिस्टम आप जो भी चाहते हैं वो अपने मन से आप जिस भी कंपनी का लगवा सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो आप बाहर से लग जाएगा। यहाँ पे मिरर देख सकते हैं तो मिरर आपको मैनुअली एडजस्टेबल मिल जाएगा, इसको आप मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं। और यहाँ ड्राइवर सीट के ऊपर देख सकते हैं तो आपको टिकट होल्डर मिल जाता है, एक टिकट होल्डर इसमें ऑप्शन दिया जाता है, तो वो बहुत ही अच्छा फीचर है। यहाँ पे देख सकते हैं साइड वाली सीट में भी आपको सनरे प्रोटेक्टर मिल जाता है, तो सनरे अगर होती है तो आप आगे प्रोटेक्ट करने के लिए उसको यूज़ कर सकते हैं।
और गाड़ी का व्यू इस तरीके का आता है। अब हम लोग चलेंगे गाड़ी के बैक में तो देखेंगे गाड़ी कैसी दिखती है, वो बैक वाली सीट से भी दिखाएंगे। यहाँ पे हेडरेस्ट देख सकते हैं, आपको एडजस्टेबल नहीं होंगे हेडरेस्ट, ये आपको फिक्स्ड हेडरेस्ट आपको इसमें मिल जाएंगे। तो आगे से देख लीजिए बैक का व्यू किस तरीके का आता है सीट का। पीछे वाली सीट में तीन लोग आराम से कंफर्टेबली बैठ पाएंगे। हम लोग अभी चलेंगे पीछे वाली सीट में और देखेंगे क्या क्या चीज़ें हम लोग को पीछे वाली सीट के लिए दी जाती हैं और पीछे वाली सीट कितनी कंफर्टेबल है वो हम लोग बैठ के देखेंगे। वो सारा आपको बैठ के दिखाऊंगा और कितना स्पेस मिल जाएगा, लेग रूम कितना रहता है, वो सारा हम लोग देखते हैं चल के। तो अब हम लोग चलेंगे बैक वाली सीट में और डोर को ओपन करते हैं। तो बैक वाले डोर में क्या क्या फीचर मिलते हैं तो देख सकते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए सेम पीच कलर मिल जाएगा, यहाँ पे हैंडल आपको मिल जाता है और इसमें आप देखिए बटन मिल जाएगा आपको मिरर की, मिरर कंट्रोल के लिए बटन इसमें डोर में दी जाती है। और यहाँ पे अनलॉक का बटन देखिए मिल जाएगा, लॉक अनलॉक का ब्लैक कलर में होगा। तो इस तरीके का व्यू बैक वाले डोर का भी आ जाता है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको देखिए बॉटल स्टोरेज का मिल जाएगा और यहाँ पे बॉटल स्टोरेज आपको मिल जाएगा। स्पीकर का ऑप्शन इसमें मिल गया है, आप बाहर से लगवा पाएंगे और इसके टॉप मॉडल में आपको स्पीकर दिए जाते हैं कंपनी की तरफ से। तो बैक वाली सीट देख लीजिए, इसमें भी लेदर फिनिश आपको सीट मिल जाती है। इसमें बैठ के देखते हैं हम लोग तो कितना हमको स्पेस और लेग रूम मिलता है, वो चीज़ हम लोग देखते हैं। तो अब मैं देख लीजिए यहाँ पे कंफर्टेबली बैठ गया हूँ सीट में, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें देख लीजिए लेग रूम में आपको सिक्स इंचेस का डिफरेंस मिल जाता है, सीट और पैर के बीच में आपको सिक्स इंचेस का अराउंड आपको स्पेस मिल जाएगा, जो कि आपके बैठने के लिए कंफर्टेबली रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और तीन लोग आराम से कंफर्टेबली बैठ पाएंगे। इसमें काफ़ी अच्छा स्पेस दिया। बैक से आप देख पा रहे हो गाड़ी आगे हमारी किस तरीके की दिखती है। तो आगे का व्यू इस तरीके का आ जाता है बैक वाली सीट से। तो इसमें बहुत ही अच्छी लगती है गाड़ी, देख सकते हैं। और लाइट ऊपर देख रहे हैं आप, तो ये बैक से भी आप कंट्रोल कर पाएंगे। तो आगे वाली सीट और बैक वाली सीट दोनों के लिए स्टोरेज दिया गया है। यहाँ पे बॉटल स्टोरेज आपको बैक वाली सीट में मिल जाता है और इसमें आपको ए सी का वेंट्स बैक वाले के लिए नहीं मिलता, आगे से ही ए सी की हवा आपको मिलेगी। और बैक की सीट देख लीजिए, इसमें भी आपको हेडरेस्ट फिक्स्ड मिल जाते हैं, ये इस तरीके के रहेंगे सीट, लेकिन बहुत कंफर्टेबल है। यहाँ पे आप देखिए ट्रे मिल जाती है, छोटी सी ट्रे रहेगी, इसमें कुछ भी सामान आप रख सकते हैं, थोड़ा सा मिल जाएगा। और हैंड हैंडल आप देख लीजिए बहुत साइड में आपको मिल जाएंगे ऊपर ये पकड़ने के लिए। तो इस तरीके का बैक वाली सीट का व्यू है। और अब हम लोग चलेंगे बैक में और देखते हैं बूट स्पेस में कितना स्पेस बचता है सीएनजी टैंक लगने के बाद में, या कितना है, वो सारा हम लोग देखते हैं। तो अब इसको बूट को ओपन करते हैं। इसको ओपन करने के लिए देखिए आप आगे से भी ओपन कर सकते हैं, आगे आपको बटन अभी बताया था ड्राइवर साइड में। तो ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे सीएनजी टैंक आपका लगा हुआ है। इसमें आपको मिल जाएगा सिक्सटी लीटर का सीएनजी टैंक मिल जाएगा, कंपनी फिटेड आपको मिलेगा। और इसमें देख लीजिए स्पेस कुछ भी नहीं बचता है टैंक लगने के बाद में। और अगर आप नॉर्मली केवल ट्रैवल करना चाहते हैं, आपको सामान कहीं नहीं ले जाना है, तो आपके लिए बहुत ही बेटर है, क्योंकि इसमें माइलेज आपको बहुत ही अच्छा मिल जाता है, थर्टी किलोमीटर पर केजी का मिलता है। तो आपके लिए माइलेज के हिसाब से बहुत ही अच्छी गाड़ी है।
और जिनको अगर सामान कुछ स्टोरेज करनी है, अगर ट्रैवल करने के टाइम सामान करना है तो वो इसमें पेट्रोल वेरिएंट आप लोग ले। तो व्यू आप देख पा रहे हो साइड का। ओवरऑल गाड़ी को मैं फाइव स्टार देता हूँ क्योंकि बहुत ही अच्छी है, छोटी गाड़ी है, हैचबैक कार है और इसमें सारे features मिल जाते हैं ट्रैवल करने के, और बजट भी इसका सही है। और देख सकते हैं साइड व्यू, तो गाड़ी हमारी बहुत ही अच्छी लगती है। वाइट कलर इसका बहुत ही प्यारा कलर लगता है। इसके और भी कलर आपको मिल जाएंगे, तो अपने हिसाब से आपको जो भी कलर है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और गाड़ी आपको अच्छी लगती है तो आप शोरूम जाके विजिट कर सकते हैं, एक बार देख सकते हैं गाड़ी कैसी है और क्या क्या features हैं वो सारे आप लोग वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो फ्रंट व्यू एक बार आप देख लीजिए गाड़ी का। तो फ्रंट व्यू हमारा इस तरीके का आ जाता है, बहुत ही प्यारा लुक लगता है गाड़ी का देखने में, और इस तरीके का व्यू आ जाता है, बहुत ही स्पोर्टी गाड़ी लगती है। वहाँ पे देखिए आपको एंटीना का ऑप्शन मिलेगा, लेकिन एंटीना मिलता नहीं इस वाले मॉडल में। इसके टॉप मॉडल में आपको वो सारी चीज़ें, इंफोटेनमेंट सिस्टम पूरा दिया जाएगा। तो आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसी तरीके के कार वीडियोस आपको इस चैनल पे मिलते रहेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलेंगे आपसे।